नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे निराला की एक प्रसिद्ध कविता Vah Todti Patthar. निराला जी की ये कविता प्रगतिवादी विचारधारा से प्रभावित है और उनके काव्य संग्रह अनामिका में संकलित है। इस कविता के माध्यम से निराला जी ने पत्थर तोड़ते हुए एक युवती का चित्रण प्रस्तुत किया है। तो आइए देखते हैं इसका व्याख्या भाग। Vah Todti Patthar देखा उसे मैंने इलाहाबाद के पथ पर, वह तोड़ती पत्थर। कोई न छायादार पेड़ पर वह जिसके तले बैठी हुई स्वीकार। इस पद्यांश में निराला जी क्या कहते हैं कि Vah Todti Patthar, वह वह कौन? एक स्त्री जो दिन भर मजदूरी करती है और वो मजदूरी करने के लिए या कुछ पैसे प्राप्त करने के लिए वो दिन भर पत्थर तोड़ती है। देखा उसे मैंने, कहाँ पर देखा? इलाहाबाद, क्योंकि निराला जी इलाहाबाद से जुड़े हुए थे और वहीं इलाहाबाद में ही उन्होंने पथ पर, मार्ग पर, रास्ते पर उस युवती को पत्थर तोड़ते हुए देखा। Vah Todti Patthar कि वह पत्थर तोड़ रही थी। कोई न छायादार पेड़, वहाँ जहाँ वो पत्थर तोड़ रही थी वहाँ पर कोई भी छाया देने वाला पेड़ नहीं था। जिसके तले बैठी हुई स्वीकार, जिसके नीचे बैठकर वो थोड़ी देर के लिए विश्राम कर पाती, या ऐसा उसे स्वीकार नहीं था कि किसी छायादार पेड़ के नीचे वो थोड़ी देर के लिए बैठकर आराम कर ले। आगे क्या कहते हैं? श्याम तन भर बंधा यौवन, नत नयन प्रिय कर्मरत मन। यहाँ पर कवि क्या कहते हैं कि उसका, उसके सौंदर्य का वर्णन है कि श्याम तन, उसका सांवला शरीर था, भर बंधा यौवन, और वो पूर्ण रूप से एक युवा स्त्री थी। नत नयन, उसके जो नयन थे, आंखें थी, वो नीचे की तरफ नत थे, झुके हुए थे। प्रिय कर्म रत मन, और अपने कर्म के प्रति उसका मन रत था, लीन था। यानी अपने प्रिय काम को, जिस काम को वो कर रही थी, बहुत ही प्यार से, बहुत ही लगन से, रत यानी लीन था, अपने कर्म में, अपने काम में उसका मन पूर्ण रूप से लगा हुआ था। गुरु हथौड़ा हाथ, और उसके हाथ में गुरु अर्थात भारी हथौड़ा था। करती बार बार प्रहार, और वो उस हथौड़े से बार बार चोट कर रही थी। किस पर? पत्थरों पर। सामने तरु मालिका, और सामने जहां वो बैठी थी उसके सामने क्या था? तरु मालिका अट्टालिका प्रकारा, अर्थात तरु पेड़ों की लंबी कतार थी। इसके साथ साथ अट्टालिका ऊँचे ऊँचे भवन थे, प्रकारा अर्थात चार दीवारी थी और साथ में चार दीवारी भी बनी हुई थी जहाँ बैठकर वो कार्य कर रही थी। बिल्कुल उसके सामने पेड़ों की कतार थी, मालिका थी यानी कत, पेड़ों की कतार थी, पंक्ति थी, सामने ऊँचे ऊँचे भवन थे और उनकी प्रकारा थी, उनकी चार दीवारी वहाँ पर बनी हुई थी। तो वहाँ के वहाँ का वर्णन है जहाँ कवि ये देखते हैं कि एक स्त्री किस प्रकार पत्थर तोड़ रही है और उसके बिल्कुल सामने बड़े बड़े पूंजीपतियों के घर हैं, उनका उनके बारे में यहाँ पर बताया है। तो आगे वो क्या कहते हैं, चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, दिया का तमतमाता रूप, उठी झुलसाती हुई लू। अर्थात चढ़ रही थी धूप, धूप बहुत ज़्यादा चढ़ रही थी, बढ़ रही थी, गर्मियों के दिन थे और धूप बहुत अधिक बढ़ने लगी थी। यहाँ पर दीवा है, दीवा यानी दिन, दिन का तमतमाता हुआ रूप था। दिन इतना अधिक तमतमा रहा था यानी बहुत अधिक गर्मी थी, तापमान बहुत अधिक बढ़ गया था, तमतमा रहा था यानी बहुत अधिक गर्मी बढ़ रही थी। और ऐसे में उठी झुलसाती हुई लू, झुलसा देने वाली लू चल रही थी, यानी दोपहर की गर्मी बहुत अधिक थी और ऐसे में भी वो स्त्री वहीं पर अपने कार्य में लगी हुई थी। रुई जो जलती हुई भू, और उस बढ़ती हुई गर्मी के कारण जो भू है, भूमि है, वो ऐसे जल रही थी, जो जो यानी ऐसे जल रही थी जैसे रुई जल जाती है अग्नि के संपर्क में आते ही, वैसे ही भू अर्थात धरा या धरती जल रही थी। गरम चिनगी छा गई, चारों ओर जैसे गरम चिंगारियां छा गई थी, अर्थात जो वहाँ वायु में जो मिट्टी के कण थे वो भी ऐसे लग रहे थे कि गरम हो चुके हैं, गरम चिंगारियां छा गई हैं। प्राय हुई दोपहर Vah Todti Patthar, और दोपहर का समय हो चुका था लेकिन फिर भी वो अपने कार्य में लगी हुई थी, वह पत्थर तोड़ रही थी, अर्थात वो स्त्री अपने कर्म को उसी प्रकार लीन होकर कर रही थी। देखते देखा मुझे तो एक बार, उस भवन की ओर देखा छिन्न तार, देख कर कोई नहीं देखा मुझे उस दृष्टि से, जो मार खा रोई नहीं। कवि कहते हैं कि देखते देखा मुझे, कि उसने मुझे दे अपनी ओर देखते हुए देखा एक बार, जब मैं उसकी ओर देख रहा था तो उसने भी मेरी ओर देखा और मुझे अपनी तरफ देखते हुए जब उसे पता चला कि मैं उसे देख रहा हूँ तो उसने उस भवन की ओर देखा जो पास में बड़ी बड़ी अट्टालिका थी या बड़ा भवन बना हुआ था, उसकी ओर देखा कि कोई उसे देख तो नहीं रहा। छिन्न तार, छिन्न तार अर्थात वो बहुत ही जो बुरी अवस्था थी उसमें थी, फटे पुराने वस्त्र उसने धारण कर रखे थे। देख कर कोई नहीं है, जब उसने भवन की ओर देखा कि वहां पर तो कोई नहीं है, देखा मुझे उस दृष्टि से जो मार खा रोई नहीं, और मुझे मेरी तरफ उसने करुण दृष्टि से देखा, मार खाकर नहीं रोई, अर्थात अपने जीवन में पीड़ा सहन करते करती रही, पीड़ा सह कर भी वो नहीं रोई। तो यहाँ पर क्या बताना चाह रहे हैं कि उसने अपनी करुणा भरी दृष्टि से वो दिखाना चाह रही थी, वो अपने उसके मन में जो करुणा का भाव है उसे वो कवि के सामने व्यक्त करना चाह रही थी कि समाज में उसे बुरी तरह से प्रताड़ित किया गया है, लेकिन फिर भी वो अपना कार्य कर रही है। उसने आ, किसी से इसके बारे में शिकायत नहीं की। इस दृष्टि से उसने कवि की ओर देखा, अर्थात अपनी विपन्नता या अपनी गरीबी को दिखाने के भाव से उसने कवि की ओर देखा। सजा सहज सितार सुनी मैंने नहीं थी, नहीं तो थी सुनी झंकार, एक क्षण के बाद वह कांपी सुघर, ढुलक माथे से गिरे सीकर, लीन होते कर्म में फिर जो कहा मैं तोड़ती पत्थर। यहाँ पर कवि क्या कहते हैं, सजा सहज सितार कि अचानक ही सहजता से सितार सज गया, अर्थात जैसे कोई वीणा झंकृत होने लगी, कोई मधुर तान बज उठी। सुनी मैंने वह नहीं, कि मैंने आज तक ऐसी तान कभी नहीं सुनी थी, मैंने ऐसी ध्वनि कभी नहीं सुनी थी। ये झंकार कि ऐसी झंकार या ऐसी तान मैंने, ऐसी ध्वनि मैंने नहीं सुनी थी। इसमें क्या बताना चाहते हैं कि उसके चेहरे पर जो करुणता के भाव थे वो मैंने आज तक अनुभव नहीं किए थे। एक क्षण के बाद वह कांपी सुघर, लेकिन एक क्षण के बाद, कुछ पलों के बाद उसका शरीर सुघर यानी सुंदर जो शरीर है वो एकदम से कांप गया, कांप उठी। ढुलक माथे से गिरे सीकर, और उसे वो सहज नहीं रही, असहज होते होने के कारण ढुलक कर माथे से गिर गए सीकर यानी पानी की या पसीने की बूंदें उसके माथे से ढुलक कर नीचे गिर गई। लीन होते कर्म में, और उसके पश्चात लीन होते, लीन होते यानी अपने कर्म में, अपने कार्य में वो फिर से लग गई। ऐसे लग रहा है जैसे वो क्या कहती है, जो कहा क्या कि मैं तोड़ती पत्थर, अर्थात मैं पत्थर तोड़ रही हूँ।
मुझे अपने कार्य से विपरीत होने का या मुझे अपने कार्य को छोड़ने का, रोकने का कोई अधिकार नहीं है। वो फिर से अपने कर्म में, उसका कर्म क्या था? पत्थर को तोड़ना, और अपने कर्म में फिर से लीन हो गई और उसकी दृष्टि कुछ ऐसे लगी जैसे वो कहना चाहती है कि मैं पत्थर तोड़ रही हूँ। इन पंक्तियों में कवि ने उन श्रमिक स्त्रियों का चित्रण करना चाहते हैं जो अपना जीवन किन परिस्थितियों में बिताती हैं, किस कठिनाई में अपना व्यतीत करती हैं, कैसे वो मौसम की मार को झेलते हुए भी अपने कार्य में लीन रहती हैं ताकि वो अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। तो इस कविता के माध्यम से उन्होंने उस स्त्री के दर्द को अनुभव किया है जो विपरीत परिस्थितियों में भी अपना जीवन जीती है और कर्म को प्रधानता दी गई है। तो उम्मीद करती हूँ ये कविता आपको अच्छे से समझ में आई होगी। इसके साथ ही आप अन्य कवियों की अगर कविता, आधुनिक हिंदी कविता के अन्य कवियों की कविता अगर आप देखना चाहें तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आपने वो वीडियोज़ अभी नहीं देखी हैं तो प्लीज़ उन वीडियो को देख लें ताकि आप सभी जो आधुनिक काल के कवि हमारे सिलेबस में हैं वो आप अच्छे से कर पाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।